तो मैं हैरान नहीं हो गई। ये बीजेपी का एजेंडा है, ये बीजेपी की खसलत जिसको कश्मीरी में कहते हैं, ये वही है। वो हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम कार्ड प्ले करते रहते हैं और ना सिर्फ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, बल्कि एक मुसलमानों के खिलाफ एक genocidal नफरत है उनके अंदर। क्योंकि अगर आपको याद होगा जब 2014 में ये लोग स्टार्ट हुए थे बीजेपी, ये तब गुजरात मॉडल गुजरात मॉडल की बात किया करती थी, ये तब ब्लैक मनी की बात किया करते थे। क्योंकि गुजरात मॉडल कहीं हुआ नहीं, ब्लैक मनी कहीं आया नहीं, भ्रष्टाचार खत्म हुआ नहीं, तो अब ये क्या करेंगे? अब ये वही पुरानी गंदी राजनीति जो गुजरात के 2002 की राजनीति, ये अब फिर से अपना रहे हैं। जहां पे कोई मुसलमान है उसको गाली दे दो और अपने वोटरों से उसी नाम पे वोट ले लो। लेकिन जम्मू और कश्मीर में इसका एक और मकसद है। जम्मू को अगर आप देखेंगे, जम्मू में कुछ एक चार डिस्ट्रिक्ट्स जो थे वो बीजेपी के बैस्टियन थे, बीजेपी को काफी 2014 में सपोर्ट करते थे। लेकिन जब आपने रिसेंटली वहां रिलायंस स्टोर्स पे इतना बड़ा हड़ताल हुआ, जम्मू की इकोनॉमी कंप्लीटली टैंक हो गई, जम्मू में इतनी बेरोजगारी बढ़ गई, तो they can very clearly see कि अब कश्मीर तो दूर की बात, अब जम्मू भी इनके हाथ से जा रहा है। अब उस जम्मू के लोगों को वापस लाने के लिए ये वही पुराना कम्युनल कार्ड प्ले कर रहे हैं। लेकिन मेरा बस एक सवाल रहेगा, अगर यही स्टेटमेंट उमर अब्दुल्ला ने साहब ने दे दिया होता, अगर यही स्टेटमेंट फारूक अब्दुल्ला साहब ने दे दिया होता, या नेशनल कॉन्फ्रेंस के किसी भी इंसान ने दे दिया होता, इन लोगों ने तो सुबह से रात तक प्राइम टाइम डिबेट्स चलाए होते हम लोगों पे। इन लोगों ने तो चौदह एफ I R काटी होती, कहा होता देखो ये कैसे लोग हैं, ये कैसे हैं। जब फारूक साहब बिंद्रो जी की जब मौत हुई, फारूक साहब पहले लीडर थे जो वहां गए, उमर साहब पहले लीडर थे जिन्होंने प्रॉपर स्टेटमेंट निकाला और कहा कि हम लोगों को अपनी माइनॉरिटीज के साथ खड़ा रहना है, ये हमारे कंधों पे ये जिम्मेदारी है। उस टाइम तो हमको कम्युनल कहते हैं जबकि हम अपनी माइनॉरिटीज के साथ खड़े होते हैं। ये इतनी खराब भाषा यूज करते हैं मुसलमान औरतों के लिए, लोगों के लिए, genocidal लैंग्वेज यूज करते हैं और ये देशभक्त बन जाते हैं, ये नेशनलिस्ट बन जाते हैं। और मैं आपको सिर्फ एक याद दिला देना चाहती हूँ एक बात। एक बच्चा था, अभी रिसेंटली मुहर्रम का एक प्रोसेशन हुआ था, उस बच्चे ने एक टी शर्ट पहना था जिस टी शर्ट पे लिखा था ऑप्रेस्ड कश्मीर। अब आप डिसएग्री कर सकते हैं इस बात से, अग्री कर सकते हैं, डिसएग्री कर सकते हैं, आपका हक है। इस बच्चे पे इन्होंने यूएपीए लगा दिया सिर्फ ये टी शर्ट पहनने पे। कल बच्चों ने तालियां बजाई थी क्रिकेट टीम के लिए, उस पूरे कॉलेज पे इन्होंने यूएपीए लगा दिया। लगाया कि नहीं?
तो आपने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने यूएपीए पे बात नहीं की। उमर साहब का स्टेटमेंट देख लीजिए, हमारे media cell
Fayaz International India Private Limited offers admission for all courses in topmost colleges of India and abroad. Special guidance for MD, MS, MBBS in government and private medical colleges and universities of India. Besides this, MBBS in China, Pakistan, Bangladesh, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Ukraine, and many more countries. Also, contact for engineering, management, pharmacy, nursing, and other paramedical courses. Affordable packages and scholarships are available. Contact Fayaz International Abiguzar Lane, Lal Chowk, Srinagar, 17 AC, Gandhinagar, Jammu. Or dial 94190 42298 94191 21092.
से प्रेस स्टेटमेंट देख लीजिए, हमारे स्पोक्स पर्सन्स के अनएंडिंग डिबेट्स देख लीजिए, हमारे आर्टिकल्स देख लीजिए। हम सुबह से रात तक पिछले एक हफ़्ते यही शोर मचा रहे हैं कि ये यूएपीए केस यहाँ से हटाओ और सेडिशन का केस वहाँ से हटाओ। इनफैक्ट कल आप ही की चैनल पे मैं डिबेट कर रही थी। दूसरी बात आप कहते हैं क्या ये यूएपीए हर किसी पे नहीं लगना चाहिए? यूएपीए तो बहुत रेयरली लगना चाहिए जब टेररिस्ट एक्ट में आप पार्टिसिपेट करते हैं। बट मेरा सवाल ये है कि आप अगर टी शर्ट लगाने पे यूएपीए लगाते हैं तो इस लीडर पे ये जो एमएलसी है बीजेपी के, इस पे यूएपीए क्यों नहीं लग? जब तक आप नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करेंगे या किसी भी पार्टी की बात करेंगे, जब 2011-12 से पहले की अगर आप बात करेंगे, जब तक हमारे यहाँ एक जमहूरी सरकार थी, करीबन यूएपीए के केसेस लगते थे, क्योंकि ऑब्वियसली कहीं खदशा है कि कोई बॉम्ब ब्लास्ट करने वाला है तो वहाँ पे लगते थे। बट करीबन करीबन डेढ़ सौ केस लगते थे दो साल में मतलब सेवेंटी केसेस एक साल में लगते थे। जब से जमहूरी सरकार यहाँ हटाई गई है और बीजेपी की सरकार आई है, यहाँ पे यूएपीए के केसेस में 2000 परसेंट का इजाफा हुआ है। यानी आप टी शर्ट लगा लें, आप पे यूएपीए लग जाता है, आप ताली बजा लें, आप पे यूएपीए लग जाता है, कुछ भी करें आप पे यूएपीए लग जाता है। और सेडिशन का केस भी नहीं, यूएपीए यूएपीए और सेडिशन में ये फर्क है कि यूएपीए में बेल लेना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। इसका मतलब यह है कि जब तक आप कन्विक्ट नहीं हो जाते या अक्विट नहीं हो जाते तब तक आप जेल में रहते हैं। और आपको पता है हमारे यहाँ कोर्ट में करीबन करीबन 10 साल 15 साल एक केस को लगते ही लगते हैं चलते में। सो it's basically कि आप 10 साल 15 साल इसको बंद रखेंगे। अगर आज बीजेपी की सरकार ने इनको माफ किया भी, ठीक है, बहुत अच्छी बात है अगर इंक्वायरी में इनको माफ कर दिया गया, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये पहले लगाना जा, क्या ये केस इनिशियली इनको करना चाहिए था, यूएपीए लगाना चाहिए था? मान करते हैं कि ये क्लियरली एक हेट स्पीच है। हेट स्पीच जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच में नहीं आता है। और ऑलरेडी एक एफआईआर उन पे लग चुका है, बहुत अच्छी बात है, नेशनल कॉन्फ्रेंस उसको सपोर्ट करती है, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस तो चाहती थी कि हमारी जो स्टेट के कोर्ट्स हैं वो खुद सुओ मोटो कॉग्निजेंस लें इस बात का। क्या हमारे जजेस के कानों में रुई बैठी हुई है? क्या वो ये नहीं देख सकते हैं कि ये कैसा स्टेटमेंट दे रहा है, इसको ले आओ? क्या हमारी पुलिस स्टेशन, कल सजाद करगिली जी ये जो हैं, एक लद्दाख के, you know, he is a politician in Ladakh, उन्होंने Tripura के वायलेंस की बात की थी, सिंपल वायलेंस की बात की थी, बोला था जो सभी न्यूज में बोल रहे हैं त्रिपुरा में वायलेंस हो रहा है मुसलमानों के खिलाफ, उसको पुलिस स्टेशन ने वालों ने खुद ही बुलाया, बोला इधर आओ हमें एक्सप्लेन करो तुमने ये स्टेटमेंट कैसा दिया।
Is also the TV league.
मुझे एक बात बताइए, क्या इसको पुलिस स्टेशन वाले खुद नहीं बुलाने चाहिए थे? क्या हमको हर वक्त जाना है एफआईआर लगाने के लिए? क्या पुलिस जजेस जो है सुओ मोटो कॉग्निसेंस इस बात की नहीं ले सकते हैं? तो एक सिस्टम जो है, हमने एफआईआर तो लग चुका है, हम उस एफआईआर को जब तक हो सकता है तब तक परस्यू करेंगे जब तक ये इंसान कन्विक्ट ना हो जाए। बट कहीं ना कहीं you have to see this is also failure of the system and biasness of the system, जहां एक इंसान अगर चूं करता है उस पर यूएपीए लग जाती है, दूसरा इंसान अगर ऐसी genocidal भाषा यूज करता है, बोलता है सबको मारो इनको काटो, और उसको देशभक्त बोला जाता है। You have to see it in that perspective also.
Thank you.